Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ नोट्स ऑफ चैप्टर मोशन। तो पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको एक बुक से पढ़ाया था और फिर मैंने एक और वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको न्यूमेरिकल्स कराए थे एंड ग्राफिकल मेथड्स कराए थे। अब मैं आपको कराना चाह रही हूँ उसके नोट्स मोशन के, और ये नोट्स जो हैं आप इसको अपनी कॉपी में नोट भी कर सकते हैं या अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे बता सकते हैं कमेंट में, मैं आपको ये प्रोवाइड कर दूँगी इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स। और ये बहुत ही अच्छे नोट्स, अगर आप इसको भी पढ़ के जाएंगे तो आपके अच्छे नंबर आ जाएंगे एग्जाम में, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं नोट्स में। तो पहला जो टॉपिक हमें पढ़ना है मोशन में, that is all about the distance and displacement. Okay, तो डिस्टेंस क्या होता है और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है ये हम दोबारा डिस्कस करते हैं। डिस्टेंस होता है जब हमारे पास एक, हम जब एक्चुअल लेंथ जो ट्रैवल करते हैं is called the distance, and the displacement is the shortest distance between the two points. Starting से यानी इनिशियल से फाइनल पोजीशन तक विद रिस्पेक्ट टू टाइम, उसको हम कहते हैं डिस्प्लेसमेंट। ओके ओके और जो डिस्टेंस है आप उसकी डेफिनेशन ये लिख के आ सकते हैं, the actual length of the path travelled, ठीक है। अच्छा, अब जो डिस्टेंस है उसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, डायरेक्शन नहीं होती है, तो इसलिए ये कौन सी क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। और जो हमारा डिस्प्लेसमेंट है उसमें दोनों चीज़ होती है, मैग्नीट्यूड भी और डायरेक्शन भी, तो इसलिए ये क्या होता है हमारा वेक्टर क्वांटिटी। ओके, अब जो डिस्प्लेसमेंट है वो ज़ीरो हो सकता है बट डिस्टेंस नहीं। क्यों? देखिए इधर, अगर आप ये ए है आपका और ये बी पॉइंट है, ठीक है, आप यहाँ से स्टार्ट करते हैं और सीधे यहाँ पे आ जाते हैं तो और फिर वापस जाते हैं, तो ये जो हुआ यहाँ पे आप जब वापस गए तो वो ज़ीरो हो जाता है आपका डायरेक्शन, है ना। और जब आप आते हैं यहाँ से, सिर्फ जाते ही हैं मतलब, तो ए से बी पे, तो आपने जो ट्रैवल किया है वो डिस्प्लेसमेंट होगा क्योंकि ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस था। बट अगर आप ऐसे ट्रैवल करते तो ये होता आपका डिस्टेंस, ठीक है, क्योंकि आपने एक्चुअल पाथ ट्रैवल किया जितना किया वो हम डिस्टेंस में लिखते हैं। ओके, आप डिफरेंस एग्जाम में लिखने को आता है तो आप ये लिख के आ सकते हैं, ये देखिए, एक तो आप लिख सकते हैं कि the actual length of the path travelled, और यहाँ आप लिख सकते हैं शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, ठीक है। यहाँ पे फिर आप लेके आएंगे scalar quantity and this is the vector quantity. ये जो डिस्टेंस है ये हमेशा पॉजिटिव ही रहता है, ठीक है, पर जो डिस्प्लेसमेंट है वो नेगेटिव, पॉजिटिव, ठीक है, कुछ भी हो सकता है और ज़ीरो भी, पर जो डिस्टेंस है वो ज़ीरो नहीं हो सकता और जो डिस्प्लेसमेंट है वो ज़ीरो हो सकता है, <clears throat> ठीक है। इसके बाद आपको क्या लिखना है कि डिस्प्लेसमेंट जो है बिटवीन द टू पॉइंट्स वो सेम रहता है और यहाँ पे जो है वो डिफरेंट होता है, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। ओके, अब हम करते हैं मैग्नीट्यूड।
मैग्नीट्यूड जो है उसमें स्केलर क्वांटिटीज़ ही होती हैं, ठीक है, जैसे कि time, distance, mass, temperature, area and volume. इसकी डेफिनेशन आपको नहीं आएगी एग्जाम में, ओके। और जो वेक्टर क्वांटिटी है उसमें भी होता है हमारा मैग्नीट्यूड, जैसे कि velocity, displacement, weight, momentum, force, acceleration etcetera, okay. अब हम कहते हैं time, average speed and velocity. पहले करेंगे टाइम एंड स्पीड। तो पहले एक फार्मूला होता था जो आपको याद है कि स्पीड का जो होता था उसको हम करते थे denote with V and distance को करते थे हम एस से, और नीचे होता था टी। ये फॉर्मूला, ओके, इसको याद रखिएगा, ठीक है। टाइम क्या होता है आपको पता ही है, ड्यूरेशन, जितने सेकेंड्स में मिनट्स में काम हो रहा है। टाइम जो है वो हमेशा सेकेंड में आता है, बस इतना याद रखिए, डेफिनेशन की ज़रूरत नहीं है। टाइम जो है वो एक स्केलर क्वांटिटी है और जो स्पीड है उसकी डेफिनेशन यहाँ पे लिखी है, देखिए, is the rate of the change of the distance. Simple definition क्या हो सकती है कि देखिए यहाँ पे ना आई थिंक फार्मूला गलत है, वेट मिनट, कि जैसे कि डिस्टेंस निकालना है तो हाँ यहाँ पे नीचे टाइम आएगा, ये इन्होंने गलत दे रखा है, ठीक है। तो देखिए नीचे टाइम है यानी रेट ऑफ चेंज और ऊपर क्या है डिस्टेंस, तो is the rate of change of the distance, okay. ये डेफिनेशन आपको लिख के आनी है। और एवरेज स्पीड क्या होता है, टोटल डिस्टेंस ट्रैवल अपॉन में टोटल टाइम टेकन। ये डेफिनेशन याद रखिएगा, फॉर्मूला आप नोट कर सकते हैं, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। Okay, now we will going to do uniform motion. Uniform motion क्या होता है, जब बॉडी जो है वो ट्रैवल करती है या कवर करती है equal distance and equal interval of time, उसको हम कहेंगे यूनिफॉर्म मोशन, ठीक है। और नॉन यूनिफॉर्म कब कहेंगे, जब जो ऑब्जेक्ट है वो कवर करेगा अनइक्वल डिस्टेंस, बस ये याद रखिए unequal, equal interval, equal interval, वो तो आपको पता ही है, ठीक है। ओके, ग्राफ कैसा होता है वो देखते हैं। यूनिफॉर्म का स्ट्रेट होता है और नॉन यूनिफॉर्म का हमेशा पैराबोला यानी कर्व्ड में होता है, ठीक है। ओके, अब कहते हैं वेलोसिटी। वेलोसिटी होता है हमारा rate of change of displacement, ठीक है। यहाँ पे फिर फॉर्मूला गलत है, ऐसे लिख लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए अपॉन में टाइम है यानी रेट ऑफ चेंज और ऊपर डिस्प्लेसमेंट, तो आप फॉर्मूला खुद भी लिख के आ सकते हैं, बस आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए, डेफिनेशन आप लिख सकते हैं। ओके, ये वेक्टर क्वांटिटी है, यहाँ पे डायरेक्शन भी स्पेसिफाइड है। इसमें एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, initial plus final upon two, यानी u plus v by two. यहाँ पे फॉर्मूला गलत है, सही लिख कर लीजिएगा, ओके।
ओके, एक्सीलरेशन क्या होता है? देखिए, एक्सीलरेशन होता है change in velocity upon time, यानी rate of change of velocity is called acceleration. आप इतना भी लिख के आएंगे आपको नंबर मिल जाएंगे। बस एक चीज़ और लिख दीजिएगा कि ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। ओके, इसको डिनोट करते हैं हम ए से, ठीक है। और जो चेंज इन वेलोसिटी है इसमें वो कभी भी ज़ीरो नहीं होती है। ओके, और जो नॉन यूनिफॉर्म मोशन है वो वेलोसिटी उसकी जो है हमेशा टाइम के साथ वैरी करेगी। इसका फॉर्मूला क्या लिखेंगे, देखिए इधर, A equals to V minus U by T. यहाँ पे फॉर्मूला वापस से गलत है, इधर देखिए मैं लिख देती हूँ। दिस इज़ द फार्मूला, आपको याद रखना है। तीन ही फॉर्मूले हैं, इन तीन फॉर्मूले से ही आपको सब कुछ करना है इसमें, ठीक है। ओके, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन क्या होता है? जब भी ऑब्जेक्ट मूव करता है सर्कुलर पाथ पे विद अ यूनिफॉर्म स्पीड से, ठीक है, उसी को हम कहते हैं यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। और इसमें जो वेलोसिटी है वो चेंज होती है एज द डायरेक्शन जो है वो कीप्स ऑन चेंजिंग, ठीक है। एक्सेलरेशन जो है इसमें कांस्टेंट रहता है, पर जो वेलोसिटी की जो डायरेक्शन है वो चेंज होती है, मैग्नीट्यूड सेम रहता है, ठीक है। कोई भी ऑब्जेक्ट जो सर्कुलर घूमता है is called the uniform circular motion. तो गाइज यहाँ पे हमारे नोट्स फिनिश हो गए हैं। अगर आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और if you need this PDF you can tell me in comment box, I will provide you in the description box.